Hello friends, welcome back to the my channel. मेरा चैनल पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो आज मैं बनाने वाली हूँ गट्टे की सब्जी और उसके लिए हम लगेगा यहाँ पर बेसन और बेसन में हम ऐड करेंगे कुछ मसाले, तो उनको मैं रेडी कर रही थी। तो देखिए सौंफ लिया है, राई है, जीरा है, उसे तड़कने तक अच्छे से रोस्ट होने देंगे। और साथ ही मैंने एक बर्तन में बेसन निकाल लिया, उसमें मैं ये वाली हींग डालने वाली हूँ। आपके पास जो भी हींग है वो डालें क्योंकि उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसके साथ में गट्टे में। और देखिए ये मैंने कर लिया है रोस्ट अच्छे से। मैंने यहाँ पर हाथ से यूज करा है, लेकिन आप हाथ का यूज़ ना करें, चम्मच की हेल्प से ही इसे मिक्स करते रहें, नहीं तो हाथ जल सकता है। तो देखिए ये सारे मसाले अच्छे से हो गए थे, उन्हें मैंने इस टाइप का दरदरा कर लिया है और उसे ऐड कर लिया है बेसन में। अब हम देंगे इसमें दूसरे मसाले जो रेगुलर हम यूज़ करते हैं। तो मैंने लिया है यहाँ लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और नमक, ये सारे मसाले लिए हैं। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा देंगे तेल, क्योंकि तेल इसमें सही रहता है, अच्छे से गट्टे बन जाते हैं। और फिर दिया है मैंने यहाँ पर थोड़ा सा छाछ, खट्टी वाली छाछ है, आप खटाई के लिए जो भी यूज़ करते हैं वो दे सकते हैं। और इन सभी चीज़ों के बाद एक चीज़ मैं भूल चुकी थी, आपको यहाँ देना है मीठा सोडा। मीठा सोडा ऐड करने से काफ़ी अच्छे बनते हैं, सॉफ्ट बन जाते हैं गट्टे। तो बस इसी वजह से तो देखिए मैंने बाद में दिया था। बस इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें, आटा लगा लें, जैसे हम चपाती का आटा लगाते हैं वैसा ही लगा लें सॉफ्ट सा, और गट्टे बना लें इस टाइप के। उसके बाद थोड़ा आ, पानी में इसे उबाल ले, पंद्रह से बीस मिनट उबल जाएँगे। उसके बाद देखिए जो पानी बचता है उसका हम आगे यूज़ करेंगे, इसे फेंकना नहीं है। और टुकड़ों में कट कर लेंगे, जैसे भी आपको पसंद है उस टाइप के, छोटा छोटा या बड़ा जैसा गट्टा पसंद है वैसा बना लें। और मैं यहाँ फ्राई करके सब्जी बनाने वाली हूँ, अगर आपको ऐसे ही पसंद है तो आप ऐसे भी बना सकते हैं, वरना फ्राई करके बनाएँगे तो टेस्ट और बढ़ जाएगा। फ्राई करने के बाद उसी सेम बर्तन में देखिए मैंने सारे गरम मसाले दे दिए, मसाला पका लिया था और जो पानी हमने रखा था उबालने के लिए जो यूज़ किया था उस पानी को डाल देंगे, गट्टों को डाल देंगे। और देखिए बहुत स्वादिष्ट सी सब्जी बनकर के रेडी है। Thank for watching.